शिव के गणों की माया भगवान शिव की सुरक्षा और उनके आदेश को मानने के लिए उनके गण सदेव ततपर रहते थे उनके गणों में भैरव को सबसे प्रमुख माना जाता है उसके बाद नंदी का नंबर आता है और फिर वीरवद्र जहां भी शिव मंदर स्थापना होती है वहां रक्षक कोतवाल के रूप में भैरव जी की प्रतिमा भी स्थापित की जाती है भैरव दो हैं काल भैरव और बटुक भैरव दूसरी ओर वीरवद्र शिव का एक बहादर गण था जिसने शिव के आदेश पर दक्ष प्रजापती का सर धड़ से अलग कर दिया था देव सहिता और सकंद प्राण के अनुसार शिव ने अपनी जटा से वीरवद्र नामक गण उत्पन किया इस तरह उनके ये प्रमुक गण थे भैरव, वीरवद्र, मणीवद्र, चंदिस, नंदी, सरंगी, भ्रगिर्टी, शैल, गोकन, खंटाकन, जै और विजय इसके अलावा पिशाज, दैत, दानव, भूत और नाग, नागन पश्वों को भी शिव का गण माना जाता है ये सभी गण धर्ती और ब्रह्मान में विचरन करते रहते हैं और प्रतेग मनुष से आत्मा, आदी की खेर खवर रखते हैं शिव के द्वारपाल केलाश परवत के शेत्र में उस काल में कोई भी देवी या देवता दैत्यादानव शिव के द्वारपाल की आज्या के बगैर अंदर नहीं जा सकता था ये द्वारपाल संपूर्ण दिशाव में तैनात थे इन द्वारपालों के नाम है नंदी, संकद, रिटी, ध्रशब, भरंगी, गनेश, उमा मैश्वर और महाकाल उल्लेखनी है कि शिव के गन और द्वारपाल नंदी नहीं कामशास्त्र की रचना की थी, कामशास्त्र के आधार पर ही कामसूत्र लिखा गया था शिव पंचायत, पंचायत का फैसला अंतिम माना जाता है देवता और देत्यों के जगडे आधी के बीच जब कोई महत्योपूर्ण नेने लेना होता था तो शिव की पंचायत का फैसला अंतिम होता था शिव की पंचायत में पांच देवता शामिल थे ये पांच देवता थे नमबर वन सूर्य नमबर दो गनपती नमबर तीन देवी नमबर चार रुद्र और नमबर पांच है विश्नु ये शिव पंचायत कहलाते हैं शिव पारसद जिस तरह जय और विजय विश्नु के पारसद हैं उसी तरह वान रामण, नंदी, शरंगी आधी शिव के पारसद है यहां देखा गया है कि लंदी और ब्रंगी गण भी है द्वारपाल भी है और पारसद भी उल्लेखनी है कि शिव ने अपने एक गण का सिर काट कर ही विनायक के धड़ पर लगाया था इसलिए विनायक को गनेश और गनपती कहा जाता है